हेलो बच्चों, स्वागत है आपका गवर्नमेंट Exams Adda में। बच्चों, ये वीडियो जो मैं आज आपके लिए बना रहा हूँ, स्पेशली इसको बनाने का मन बहुत दिन से कर रहा था, लेकिन कल एक बच्चे का फ़ोन आया और उसने अपने साथ हुई जो इंसिडेंट हमारे, हमसे शेयर की, उसको सुन करके यार मैं सन्न रह गया। आप कोई भी पढ़ाई करते हो, कोई भी डिग्री लेते हो, कोई भी सर्टिफिकेट इसलिए लेते हो कि आगे चल करके आपके करियर बिल्डिंग में उसका महत्व है और वो काम में आएगी, और क्या पता आगे चल करके आपकी डिग्री को कोई रिजेक्ट कर दे ये कह करके कि जो आपके प्रैक्टिकल के मार्क्स हैं वो अप टू द मार्क नहीं है या वो मेंशन नहीं है, और उसकी वजह से आप बाहर हो जाओ जबकि आपकी कोई गलती भी ना हो। तो बच्चों, इस बार भी आपके साथ कुछ ऐसा ही होने वाला है और ये भेदभाव भरा एक तरीका है, मुझे समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों है। तो बच्चों, इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि क्या हो रहा है और CBSE के टर्म टू में किस तरीके से अलग-अलग मार्क्स CBSE के प्राइवेट और रेगुलर स्टूडेंट्स को मिलने वाले हैं, और वो भी प्रैक्टिकल में। तो जितने भी क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हैं, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप रेगुलर हैं तो भी इस वीडियो को देख लेना, प्राइवेट हैं तो भी देख लेना, क्योंकि आपके भविष्य से जुड़ा मुद्दा ये हो सकता है। बच्चों, आप में से कुछ लोगों का फ़ायदा है, कुछ लोगों का नुकसान है। अब आप में से जितने भी बच्चे हैं private improvement compartment additional subject वाले, वह अपना अपना कंफर्मेशन पेज देख लें और हमें कमेंट करके बताएं कि क्या उनसे प्रैक्टिकल एग्ज़ाम की फ़ीस ली गई है या नहीं। मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूं जिनके सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल होता है। बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनमें इंटरनल असेसमेंट होता है बीस नंबर का, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। लेकिन अगर आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या फिर आपका फिजिकल एजुकेशन या भी कोई भी ऐसा सब्जेक्ट रहा हो जिसमें प्रैक्टिकल सब्जेक्ट होता हो और उसको आप चेक कर लीजिए उसमें क्या प्रैक्टिकल की फ़ीस ली गई है या नहीं ली गई है। अब यहीं से खेल शुरू होता है बच्चों। CBSE का अगर आप सर्कुलर उठा करके देख लें, अभी मैं इस मैटर पे आऊँगा कि किसका नुकसान है किसका फ़ायदा है, लेकिन अगर आप CBSE का सर्कुलर उठा करके देख लें तो उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि जो प्राइवेट इंप्रूवमेंट और कंपार्टमेंट एग्जाम के बच्चे हैं उनको प्रैक्टिकल का एग्जाम नहीं देना है। जो टर्म टू का सिलेबस है, यहाँ पर मैं रेगुलर बच्चों का दिखा रहा हूँ, यहाँ पर साफ-साफ दिखा रहा है कि प्रैक्टिकल टर्म वन में फिफ्टीन मार्क्स के और टर्म टू में होंगे। मतलब इन लोगों का प्रैक्टिकल हो रहा है और जो स्कूल वाले नंबर देंगे ठीक-ठाक नंबर ये पा जाएंगे। स्कूलों में कितना बढ़िया नंबर देते हैं आपको पता ही है, मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करूंगा कि वो सही करते हैं गलत करते हैं। आपको भी हो सकता है रेगुलर एग्जाम में आप जब रहे हों तो बहुत अच्छे मार्क्स आपको मिले हों बच्चों, आप उसको भी बताइएगा। अब आप में से अगर कुछ लोगों से फीस ली गई है तो आपके मन में एक क्वेश्चन जरूर होगा कि भैया हमारा एग्ज़ाम होगा तो नहीं, ऐसा ना हो कि CBSE लास्ट में कह दे कि नहीं आपको प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम देना है। अब बच्चों, फ़ायदे और नुकसान वाली गणित हम समझें, इसके पहले मैं आपको इसके पीछे की कहानी बता देता हूं। अब अगर उसमें सर्कुलर में लिखा हुआ कि आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम नहीं होगा तो फीस ली क्यों गई, ली क्यों गई? और अगर फीस ली गई इसका मतलब कि कैरी फॉरवर्ड होने के लिए अगर आप फीस ले रहे हो कि कुछ बच्चों के मार्क्स कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे, तो बात समझ में आ रही है।
कि चलो आपने कैरी फॉरवर्ड करने का भी मार्क्स नंबर वो पैसा ले लिया, वैसे लेना तो नहीं चाहिए था क्योंकि कैरी फॉरवर्ड करने में आपने बच्चे से यूज़ तो कुछ नहीं करवाया, प्रैक्टिकल की कोई भी सामग्री यूज़ नहीं हुई, तो उसके भी पैसे आपको नहीं लेने चाहिए थे। चलो फिर भी ले लिए, कोई बात नहीं है। अब दिक्कत इस बात की है बच्चों कि मान लेते हैं कि आपके मार्क्स कैरी फॉरवर्ड हो जाएं, फिर भी अच्छी बात है कैरी फॉरवर्ड हो गए, आपके पुराने नंबर मिल गए। मुझे लगता है अगर आपने स्कूल में एग्जाम दिया होगा तो 20 प्लस ही मिला होगा, और बहुत सारे बच्चों को 30 में से 30 मिल जाता है, 28, 29। आपको कितना मिला था हमें कमेंट करके बताइएगा। लेकिन बच्चों अब क्या हो गया है आपके साथ और रेगुलर बच्चों के साथ में धोखेधड़ी वाली बात है। मैं धोखाधड़ी तो नहीं कहूंगा। हेलो बच्चों, Unacademy लॉन्च करने वाला है the biggest test of the year for class 7 to 10th IIT, JEE, NEET, UG students के लिए। द Unacademy Prodigy एक फ्री मॉक टेस्ट है जहां आपको मौका मिलेगा अनबिलीवेबल रिवॉर्ड्स जीतने का। ये एक घंटे का टेस्ट 23 जनवरी और 29 जनवरी को तथा 6 और 13 फरवरी को कंडक्ट होगा। इसमें हर एक पार्टिसिपेंट को चांस मिलेगा एजुकेशन फॉर लाइफ जीतने का। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, टॉप स्कोरर्स जीत सकते हैं अप टू 100% स्कॉलरशिप उनके ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए 20 लाख रुपए तक। एजुकेशन फॉर लाइफ 29 जनवरी और 13 फरवरी को होने वाले टेस्ट पर ही वैलिड होगा। इसके अलावा आप मैकबुक, आईफोन्स, आईपैड्स जैसे एक्साइटिंग रिवार्ड्स भी जीत सकते हैं। लर्नर्स, इस मौके को हाथ से जाने मत देना क्योंकि आपको टेस्ट के बाद डिटेल्ड स्कोर कार्ड मिलेगा और वीडियो सॉल्यूशन के साथ एनालिसिस भी। 15 जनवरी से आप 30 मिनट का प्रैक्टिस टेस्ट भी दे सकते हैं। साथ ही बच्चों, Unacademy लाया है लिमिटेड पीरियड ऑफर। 12 मंथ्स या अबव के प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 3 मंथ्स का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। इसी तरह 12 मंथ के या अबव के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 6 मंथ का क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। सभी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। मेरा कोड GEA यूज करें फ्री में एनरोल करने के लिए और साथ में 10% ऑफ भी मिलेगा किसी भी सब्सक्रिप्शन पर। Let's crack. कुछ लोगों का फायदा यार, जिनके कैरी फॉरवर्ड हो गए उनके तो सेम मार्क्स मिल गए, उनको जितना पुराना था। जैसे कहा गया कि 2021 के जो बच्चे रहे होंगे, 21 वाले, 2021 वाले, मतलब ऐसे बच्चे जिनका रिजल्ट स्कूलों ने बनाया था पिछले साल कोरोना में, उन बच्चों के मार्क्स कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे। बाकी के जो बच्चे हैं उनको प्रो रेटा बेस पर नंबर मिलेगा। अब प्रो रेटा बेस हम समझा चुके हैं आपको पहले भी। इसमें जितने नंबर आप पाते हैं, फॉर एग्जांपल जितना नंबर थ्योरी में पाए, मान लिया 30% आपको थ्योरी में आया तो 30% प्रैक्टिकल में भी मिल जाएगा। या ऐसे समझ लो कि मान लेते हैं कि आपने 70 मार्क्स का पेपर दिया, 70 में से 70 में से 35 मिले, मतलब फिफ्टी, थर्टी, थर्टी फाइव मिल गए आपको, मतलब 50% मार्क्स आपको मिल गए। अब इस 35 में से बच्चों, इस 35 में आपको 15 मार्क्स, मिलेंगे प्रैक्टिकल वाले, मतलब टोटल 50 मार्क्स आपको मिले। अगर आपके मार्क्स कैरी फॉरवर्ड हुए होते, आपके यहाँ 35 हैं और पुराने मार्क्स जो प्रैक्टिकल वाले 30 थे, तो 35 और 30 जोड़ करके 65 मार्क्स आपके हो जाते। एक तो यहाँ आपका नुकसान हो रहा है, मतलब जो प्रो रेटा बेस पे मार्क्स हैं वो आपको कम मिल रहे हैं। जितना परसेंट आपका थ्योरी में जा रहा है उतना ही परसेंट आपका प्रैक्टिकल में जा रहा है। ये तो नुकसान है ही है। एक और नुकसान है, जो कॉलम बना होता है मार्कशीट में, उसमें एक जगह थ्योरी के मार्क्स लिखे होते हैं, एक जगह प्रैक्टिकल के मार्क्स लिखे होते हैं। जब आपकी, आपका रिजल्ट आएगा तो प्रैक्टिकल में एक्स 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 लिख करके आएगा, मतलब आपने प्रैक्टिकल का एग्जाम दिया ही नहीं। और कुछ जगहों पर काउंसलिंग में इसको कंसीडर ही नहीं करते, वो कहते हैं आपने प्रैक्टिकल का एग्जाम नहीं दिया या आपके प्रैक्टिकल था ही नहीं, वो मानने को तैयार ही नहीं होते। अब देखो यहाँ पर जो दोनों मार्क्स जोड़ करके आएंगे 35 और 15, वो फिफ्टी यहीं पे जुड़ के आ जाएंगे। मतलब जो प्रोरेटा बेस के आधार पे आपको नंबर मिलेंगे उसमें प्रैक्टिकल वाले कॉलम में एक्स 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 लिखा होगा, कुछ लिखा ही नहीं होगा। और उस बच्चे ने बताया कि सर हमारी काउंसलिंग में इन मार्क्स को एक्सेप्ट ही नहीं किया गया, उन्होंने साफ-साफ मना कर दिया कि यू आर नॉट एलिजिबल। अब बच्चों ये मुद्दा जितना छोटा लग रहा है ना, ये मुद्दा उतना ही गंभीर है। आगे चल करके अगर आप काउंसलिंग में बाहर कर दिए जाते हो, आप में से बहुत सारे बच्चों को पता होगी ये बात कि काउंसलिंग में ये एप्लीकेबल नहीं है और आपके साथ ये दिक्कत आएगी, तो जिनका फ़ायदा है वो तो चुप रहेंगे, कैरी फॉरवर्ड हो गया। रेगुलर बच्चों को उनका स्कूल वाले नंबर दे रहे हैं, स्कूल वाले भी भाई मुझे नहीं लगता कि 25 से किसी को कम देते होंगे, 30 में से या कम भी देते होंगे, चलो जो भी है मैं उस मुद्दे में नहीं बोलना चाह रहा। तो उन लोगों का तो फ़ायदा हो गया, आपका नुकसान हो गया। एक तो ये कि जितना परसेंट थ्योरी में उतना परसेंट प्रैक्टिकल में, तो यहाँ ही नुकसान है आपका। दूसरा जो नंबर नहीं शो होता है वो सबसे बड़ा नुकसान है। अब इसके लिए बच्चों अगर, अगर आप नहीं बोलोगे तो आपके साथ बोलने वाला ना तो स्कूल है, स्कूल वाले आपके लिए क्यों बोलेंगे भाई, स्कूल के लिए तो अब आप किसी काम के नहीं रहे। आपके गार्जियंस आप ही पर डिपेंड हैं, उनको खैर सचेत होना चाहिए था। एक बार आप फेल हो गए हैं, फिर से एग्जाम दे करके पास करें, इसका मतलब ये नहीं कि आप बच्चे नहीं हो, आपका कैरियर बिल्ड नहीं होगा। जिन जगहों पर इस तरीके के रूल्स हैं उनको पहली बात हटा देना चाहिए। जो मार्क्स आपको इधर मिल रहे हैं उनको अलग-अलग दे, देने में क्या दिक्कत है भाई कि आपने प्रो रेटा बेस पे मार्क्स दिए, 35 इसमें दिए प्लस 15 उसमें ऐड करके फिर 50 लिख दो। तो ये छोटी सी दिक्कत है, लेकिन वो बच्चा कल फ़ोन किया और रो रहा था, तो कहने का मतलब है मन मेरा बिल्कुल तड़प उठा यार, अब तुम लोग इसमें सचेत नहीं हो तो भाई नुकसान तुम्हारा ही है। मेरा काम था गाइडेंस देने का, मैंने तुम्हें बता दिया। तुम एक बार CBSE के ऑफिस में संपर्क कर लो और उनसे ये कह दो कि भाई मेरा एग्ज़ाम तुम करवा लो, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम अगर तुम्हारा हो जाएगा ना तो भी तुम 30 में से कम से कम 30 में से 25 या 20 मार्क्स तो तुम्हें लोग दे ही देंगे यार।
हम करें 50% से ज़्यादा मार्क्स तो तुम पा ही जाओगे, 15 से कम तो कोई कभी नहीं देगा। और अब तुम इसमें कितना ले आओगे, जब 50% लाओगे तब तुम 50% पाओगे, प्लस उसमें अलग अलग हो करके आएगा, इसमें तो अलग अलग का कोई चांस ही नहीं बन रहा है। तो कहने का मतलब है बच्चों कि इसके खिलाफ अगर तुम आवाज़ नहीं उठाओगे तो नुकसान तुम्हारा ही है। बाकी मेरा काम बताने का था। अब तुम कितने लोग सचेत हो, अगर सचेत हो इस आवाज़ को उठाना चाह रहे हो तो Twitter पर मुझे फॉलो करो और बताओ किस दिन तुम लोग कैंपेन चलाना चाह रहे हो। मैं तुम्हारा साथ देने को तैयार हूं और यार मैंने शुरू से दिया है तुम्हारा साथ, मैं निश्चित रूप से दूंगा। एक बार फिर से तुम्हारे साथ खड़ा हूं। तुम लोग कितने खड़े हो तुम मुझे सब्सक्राइब करके बताना, इस वीडियो को लाइक और शेयर करके एक यूनिटी बिल्ड कर लो बच्चों, नहीं तो नुकसान तुम्हारा ही है। बाकी all the best, thank you.